तो guys new breed of SUV Z X I plus top variant आपके सामने खड़ा है, ब्रेजा मॉडल है। कलर जो है इसकी Brave khaki white, बहुत ही एडवर्टाइज हो रही है ये कलर, अच्छी भी दिख रही है। अगर आपके एरिया में डस्टी एरिया है तो ये कलर आपको बहुत ही अच्छा लगेगा, क्योंकि गाड़ी की कलर वाकई में बहुत अच्छी है dual tone में। तो रूफ Arctic white के साथ रूफ रेल्स भी आपको मिल रहे हैं जेड एक्स आई प्लस में। अब पूरी बॉडी है Brave khaki, white bumpers, bold attractive grills, skid plates, chrome grille के साथ ब्रेजा का जो लुक्स है बहुत ही ज़बरदस्त है। मैट फिनिश का ग्रिल है इसका, बीच में देख सकते हैं। L E D D R else दिया गया है Z X I plus, Z X I में भी है और प्लस में भी है। स्ट्रिप वाले इंडिकेटर्स भी इसमें मिल जाएगी। इसके साथ L E D lights, L E D fog lamps Z X I plus में मिलेगी। फॉग लैम्प जैसा जेड एक्स आई में नहीं आता था, पर जेड एक्स आई प्लस में आपको फॉग लैम्प एल ई डी वाली मिल जाएगी। अब अंडर बॉडी इसमें थोड़ा सा मॉडिफाई किया है, गा-, गाड़ी में चारों तरफ में स्किड प्लेट्स लगाया गया है, साइड बीडिंग लगाया गया है ताकि गाड़ी का बोल्ड लुक्स दिखे। 16 इंच का एलॉय व्हील्स मिलेगा, dual tone precious cut alloy wheels इसमें, जैसे कि जेड एक्स आई में ब्लैक था, इसमें dual tone मिलेगा सिल्वर और ब्लैक में। अंदर तरफ देख सकते हैं थोड़ा सा यहाँ पे भी आपका फाइबर का जो क्लैडिंग लगाया गया है, जिससे गाड़ी बोल्ड और मस्कुलर दिख रही है, बहुत अच्छी दिख रही है। ब्लैक कलर का मिरर्स मिलेगा, इंडिकेटर के साथ आपको मिलेगा इसमें। फ्रेम किट क्रोम वर्क किया गया रहेगा पूरे डोर्स में, जो गाड़ी को प्रीमियम और लग्जरियस लुक्स देता है। देख सकते हैं साइड लुक्स इसका बहुत ही ज़बरदस्त है। Alloy wheels, under cladding, side beading, rain visor, ये सब सारी एसेसरीज इसमें लगी हुई है। तो कीलेस एंट्री के साथ आती है जेड एक्स आई प्लस। चलिए अंदर देखते हैं अंदर क्या अट्रैक्ट करता है आपको। तो यहाँ पे खोलते साथ आपको दिख रहा है एम्बिएंट लाइट, जो गाड़ी को बहुत ही बेहतरीन प्रीमियम लुक्स देता है। चारों डोर में आपको मिलेगी और इसके साथ साथ जहाँ पे आपका गियर का जो नॉब है वहाँ पे भी थोड़ा बहुत आपको एम्बिएंट लाइट मिलेगा। गाड़ी का एम्बिएंट लाइट के वजह से गाड़ी और बेहतरीन और अच्छी दिखती है। अब dual tone का इंटीरियर सेम जेड एक्स आई जैसा आपको मिलेगा, तो ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं है। Z X I, Z X I plus का इंटीरियर आपको सेम ही मिलने वाला है। फ्रंट में डुअल एयरबैग्स, सीट में एयरबैग्स, सिक्स एयरबैग्स वाली गाड़ी है। तो स्पेसियस है गाड़ी। यहाँ पे आपको लार्ज ग्लोब बॉक्स मिल जा रहा है, जो कि स्पेस है सामान वामान रखने के लिए। लाइट्स भी मिल रही है इसमें, एक ये नया फीचर्स है। अंधेरा में आपको दिखेगा क्या सामान है क्या नहीं। पावर विंडोज़ आपको ये को ड्राइवर डोर में मिल रहा है, स्पीकर्स भी डोर में लगे हुए हैं। टचस्क्रीन इसका स्मार्ट प्रो प्लस है, नौ इंच का टचस्क्रीन है। 360 व्यू कैमरा देख सकते हैं, फ्रंट कैमरा जो है इसका बहुत अच्छा है। इसके साथ आपको एसी वेंट्स यहाँ पे डुअल मिल रहा है। इंडिकेटर्स यहाँ पे है, ऑटो क्लाइमेट एसी।
जैसे कि मैंने बताया, यहाँ पे भी आपको एम्बिएंट लाइट मिल रहा है, लाइट्स यहाँ पे भी है। डोर की जो लाइट है वही मैचिंग लाइट आपको यहाँ मिलेगी। वायरलेस चार्जिंग पॉइंट भी है, twelve volt charger, USB charger, तो ये सब सारे मिलेगी। गियर नॉब इसका आपका सिल्वर कलर का मिलेगा और यहाँ पे आप मोबाइल रख सकते हैं चार्ज करने के लिए, पर आपके मोबाइल में फीचर्स होने ही चाहिए वायरलेस चार्जिंग की। अब इसके साथ में आपको अच्छा चीज़ दिखाऊंगा, इसमें आर्मरेस्ट आता है जेड एक्स आई प्लस में। जेड एक्स आई में आपको लगानी पड़ेगी, पर जेड एक्स आई प्लस में armrest with storage leather wrapped के साथ आपको मिल जाएगी। अब ड्राइवर साइड में देखेंगे तो इसका जो स्टीयरिंग है बहुत ही कमाल की लेदर रैप्ड है, मैट फिनिश आपको यहाँ पे मिल रहा है नीचे तरफ, तो अच्छा है स्टीयरिंग आपका। इसमें ऑडियो कंट्रोल, क्रूज कंट्रोल, ये सब सारी चीज़ आपको मिल जाएंगे। टिल्ट टेलीस्कोपिक स्टीयरिंग है, मल्टी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले है, पुश स्टार्ट स्टॉप भी दिया गया है क्योंकि ये टॉप वेरिएंट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं head up display, traction control, idle start stop, view camera देखने के लिए, हेडलाइट जो लीवर एडजस्ट करने के लिए, ये सब सारे कंट्रोल्स आपको ड्राइवर साइड में मिल जाएंगे। अब इसके साथ देखिए, अगर मैं व्यू दाबता हूँ तो चारों तरफ का व्यू दिखाएगा। अगर रात दिन आप चेक कर सकते हैं, अगर आसपास कोई एनिमल्स या ये सब कोई सोया नहीं, तो बहुत अच्छा फीचर्स है ये व्यू वाला। आपका गाड़ी चलाने के पहले आप स्टार्ट करने के टाइम में आप देख सकते हैं। तो सारे जो स्विचेस हैं यहाँ पे आपको ड्राइवर साइड में मिलेगा। अब हेडअप डिस्प्ले जो है गाड़ी स्टार्ट करने के बाद, जैसे कि मैंने जैसे गाड़ी स्टार्ट किया उसके बाद हेडअप डिस्प्ले का स्विच ऑन किया, तब जाके ये हेडअप डिस्प्ले ऑन हुआ। तो गाड़ी जब स्टैंड पोजीशन में तब ये हेडअप डिस्प्ले काम नहीं करेगी, गाड़ी आपकी स्टार्ट रहनी चाहिए। अब इसके साथ आपको मैं अच्छा चीज़ दिखाऊंगा, बोतल होल्डर्स, सारा पावर विंडोज़ सारे डोर्स में आपको मिल जाएंगे, इलेक्ट्रॉनिक्स मिरर एडजस्टेबल, यहाँ पे देखिए लाइट्स भी है सिल्वर एसेंट्स के पास में। तो गाड़ी चारों तरफ से प्रीमियम लुक्स बनाने के लिए ब्रेजा को काफ़ी हद तक इम्प्रूवमेंट किया है प्रीवियस ब्रेजा से, स्पेसियस बनाया गया है, नई नई टेक्नोलॉजी, नई नई फीचर्स इसमें डाला गया है गाड़ी में ताकि लोगों को पसंद आए New Brezza. यहाँ पे ट्विटर्स भी लगा दिया गया है ताकि इसका जो सराउंड सिस्टम है बहुत ही अच्छा है। आर्कमिस वाली सॉफ्टवेयर इसमें डाली गई है। यहाँ पे सनग्लासेस होल्डर, लाइट्स, ये सब सारा चीज़ आपको यहाँ पे मिलेगा। लाइट्स थोड़ी ज़्यादा रोशनी मारेगी, ये भी बहुत ज़रूरी है। बड़ी एसयूवी है तो लाइट्स सब तरफ होनी चाहिए। सबसे बेहतरीन चीज़ सनरूफ इसका बहुत ही अच्छा है, छोटा है पर ठीक है। पहले तो सनरूफ नहीं आता था, अब सनरूफ आ रहा है। आप ग्लास बंद करके नाइट व्यू भी देख सकते हैं, थोड़ा सा वेंटिलेशन जैसा खोल भी सकते हैं और हार्ड रूफ को जिसको बंद करने के लिए आप आराम से हार्ड टॉप दिया गया, आप इसको बंद भी कर सकते हैं। तो बहुत अच्छा फीचर्स है जेड एक्स आई प्लस में। जो लोगों का फीडबैक था कि सनरूफ आनी चाहिए, तो अब सनरूफ आ गई है। इंटीरियर बहुत ही ज़्यादा सुधर चुका है, गाड़ी बहुत ही ज़बरदस्त है।
तो यहाँ पे आपको देखिए सनवाइज़र दोनों तरफ मिल रहा है। यहाँ पे आपको रीडिंग लैम्प्स है को ड्राइवर के लिए। ये बहुत ही छोटा सा फीचर्स है पर बहुत ही ज़रूरी है को ड्राइवर पैसेंजर के लिए। अब रियर सीट में देखेंगे तो रियर सीट में बहुत ज़्यादा स्पेस है। यहाँ पे भी आपको एम्बिएंट लाइट, पावर विंडो मिल जा रही है। सीट कवर्स इसमें लगाए हैं हम, थ्री डी मैट्स भी इसमें लगा है, ये एक्स्ट्रा है एसेसरीज़ का। अब इसकी जो व्यू है बैक साइड से अगर आप फ्रंट में देखेंगे तो बहुत अच्छी है, क्योंकि दोनों तरफ एम्बिएंट लाइट है, थोड़ा सा प्रीमियमनेस दिख रहा है गाड़ी। और सनरूफ भी देख सकते हैं बहुत अच्छा दिख रहा है बैक साइड से। छोटी छोटी फीचर्स इसमें, जैसे कि आपको हुक दिया है पर्स वर्स टांगने के लिए, अगर कोई पीछे लेडीज़ है तो वो पर्स रख सकती है, कुछ सामान टांग सकते हैं। उसके बाद आर्मरेस्ट विद बोतल होल्डर्स, ये भी बहुत अच्छा फीचर्स है। दो जन के लिए आर्मरेस्ट आराम से हाथ रख के कोल्ड ड्रिंक पी पी के भाई गाड़ी चला सकता है। गाड़ी कंफर्टेबल है, रियर वेंट एसी है, सारी चीज़ आपको रियर सीट में मिल जाएगी। अब इसकी रियर लुक्स की देखेंगे तो रियर लुक्स भी बहुत ही अच्छा है। छोटी छोटी फीचर्स है पर अट्रैक्टिव और एरोडायनेमिक बनाने के लिए इसमें roof spoiler, shark fin antenna, roof and spoiler दिया गया है। लाइट्स के साथ रियर वाइपर्स और डिफॉगर भी है। इसकी जो रियर लाइट्स है ये भी बहुत अच्छी है। ब्रेजा का ब्रांडिंग भी आपको मिलेगा दोनों लाइट्स के बीच में, टेल लाइट्स के बीच में। कॉम्बिनेशन लैम्प बहुत अच्छा है इसका, रेडियम वाली जैसे लाइट दिखती है, बहुत अच्छी दिखती है रात के टाइम में। मैग्नेटिक ओपनर है, पीछे साइड अगर आप खोलेंगे आपको यहाँ पार्सल ट्रे, सिक्सटी फोर्टी का स्प्लिट सीट, लाइट्स, ये सब सारी चीज़ आपको इसमें मिलेंगे। और इसके साथ साथ आप देख सकते हैं इसका जो स्पेयर व्हील है वो रिम है, एलॉय व्हील नहीं है। इसीलिए ये चीज़ आप ज़रूर याद रखें, कस्टमर का रहता है कि भाई पांचों एलॉय व्हील होनी चाहिए। स्पेयर व्हील रिम है, आपको एक्स्ट्रा लगानी पड़ेगी। पार्सल ट्रे यहाँ से आप रिमूव कर सकते हैं और रिमूव करके यहाँ सामान वामान भी रख सकते हैं। सिक्सटी फोर्टी का स्प्लिट सीट जैसे कि मैंने बताया, हेडरेस्ट चारों में है, फोल्ड करके आप लगेज स्पेस भी बढ़ा सकते हैं। तो ये सब सारे फीचर्स आपको मिलेंगे Brezza ZXi plus में। साइड व्यू भी बहुत अच्छी है, अंडर क्लैडिंग देखिए चारों तरफ लगा है, रियर में स्किड प्लेट्स कंपनी देती है और रिफ्लेक्टर्स, पार्किंग सेंसर, कैमरा सारी चीज़ें हैं, मिरर्स में भी कैमरे हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका इंजन 1.5 लीटर का पावरफुल इंजन, स्मार्ट हाइब्रिड है। यहाँ पे लीड एसिड बैटरी है, को ड्राइवर सीट में आपको लिथियम आयन बैटरी मिलेगी। तो पावरफुल इंजन है, बहुत अच्छी है। आप ट्रायल करिए गाड़ी, टेस्ट ड्राइव करिए और ज़रूर मुझे कमेंट और फीडबैक में रिपोर्ट करें। Thank you.